स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में। आज हम सीखेंगे भिन्न का घटाव यानी Subtraction Of Fractions. Fractions को कैसे सब्सट्रैक्ट किया जाए, मतलब घटाया जाए। अब यहाँ पर भी दो टाइप के सवाल बनते हैं जिसमें नीचे वाले नंबर्स डिस्टिंक्ट डिस्टिंक्ट मतलब अलग अलग हों, और दूसरा सवाल बनता है जिसमें नीचे वाले नंबर सेम सेम हो। तो पहले हम ये सेकेंड टाइप वाला सवाल सीखेंगे जिसमें नीचे नंबर अलग अलग हैं। तो आपको करना पड़ेगा lcm यानी लोवेस्ट कॉमन मल्टीपल निकालना पड़ेगा नीचे वाले डिनोमिनेटर्स का। ऊपर वाला नंबर होता है न्यूमिरेटर, नीचे वाला जो नंबर होता है उसको डिनोमिनेटर कहते हैं। तो जितने भी यहाँ पर नीचे नंबर्स हैं, डिनोमिनेटर्स हैं, उनका लेना पड़ेगा lcm, है ना। जब भी आप भिन्न को जोड़ो या घटाओ, नीचे वाले नंबर्स का lcm तो निकालना ही पड़ेगा। तो हम यहाँ साइड में निकालेंगे lcm यानी लोवेस्ट कॉमन मल्टीपल, नीचे वाले नंबर्स का, डिनोमिनेटर्स का, यानी तीन, पाँच और नौ का lcm, तीन कॉमा पाँच कॉमा नौ, इनका निकालना है आपको lcm। lcm simple सा होता है जिसमें आप छोटे से छोटा पहाड़ा लेते हो और इन नंबरों को काटने का प्रयास करते हो, Divide देते हो। देखिए हम कौन सा टेबल लें यहाँ पर कि दो या दो से ज़्यादा नंबर कट जाएं। तो अगर हम पाँच का पहाड़ा लेंगे तो केवल पाँच से पाँच कट जाएगा एक बार में, लेकिन हमें तो ज़्यादा लोगों को Divide देना है। तो हम क्या करेंगे, तीन का पहाड़ा लेंगे, छोटे से छोटा पहाड़ा लेंगे जो इन नंबरों को काट सके। तो हम तीन का पहाड़ा लेते हैं जिससे दो नंबर कट जाएंगे। तीन के पहाड़े में तीन आता है एक बार में, तीन एक कम तीन। तीन के पहाड़े में पाँच नहीं आता तो उसे हम वैसा ही रहने देते हैं, पाँच का पाँच। अब तीन के पहाड़े में नौ कितनी बार में आता है, तो तीन तिया नौ, तीन बार में आ जाएगा तीन तिया नौ। अब देखेंगे ध्यान से, तो आपको छोटे से छोटा पहाड़ा लेना है। ये जब भी एक आ जाता है तो ये एक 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 नीचे चलता ही चला जाता है। अब ध्यान देना है, अब आपको लेना है तीन का पहाड़ा, क्योंकि तीन ही सबसे छोटा नंबर दिख रहा है। तो ये एक तो अब ऐसे ही चलेगा, एक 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 करके। तीन के पहाड़े में पाँच नहीं आता तो पाँच को भी वैसा ही लिख दिया। तीन के पहाड़े से तीन को काटेंगे तो एक बार में तीन एक कम तीन, एक बार में कट जाएगा। अब देखिए एक एक आने वाला नियम तो आपको पता है, अब ये एक एक चलते ही चला जाएगा। केवल पाँच का पहाड़ा लेना है दोस्तों, तो ये एक तो चलेगा ही, पाँच के पहाड़ में पाँच आएगा एक बार में, और ये एक एज it is चलेगा। सभी नंबर जब एक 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 हो जाते हैं तो आपका lcm आपको नज़र आने लगता है। जो भी टेबल आपने इधर पहाड़े लिए हैं उनका गुणा कर दो, वही lcm है। ये जितने भी नंबर आपने यहाँ पे लिए हैं टेबल, उनका मल्टीप्लाई कर दो। तीन गुणा तीन गुणा पाँच, तो तीन तिया होता है नौ, नौ पंजे होता है पैंतालीस, मतलब इनका lcm आ गया पैंतालीस। कितना आ गया, तीन तिया नौ, नौ पंजे पैंतालीस। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं, बड़ा सा लाइन खींच लेंगे, तीन पाँच और नौ का lcm आया दोस्तों पैंतालीस, तो यहाँ पर पैंतालीस लिख देंगे। अब करेंगे स्मार्ट वाला तरीका। अगर आपने स्मार्ट तरीका नहीं सीखा तो यहाँ एक वीडियो भी शो हो रहा है जिसमें स्मार्ट तरीका सिखाया है, लेकिन एक और बार इस वीडियो में सीख लेते हैं। देखिए तीन से इस lcm में जो lcm है ना पैंतालीस, इसमें भाग लगाएंगे।
तीन से पैंतालीस कितनी बार में कटेगा, तो रफ में जाएंगे, तीन से हम पैंतालीस को काट के देखेंगे कि भाई पैंतालीस जो है ना वो तीन से कितनी बार में कट सकता है। तो तीन एकम तीन, ऊपर भी काटेंगे तीन एकम तीन, यहाँ तो चार था तो एक बच गए, तीन पंजे पंद्रह, यानी पंद्रह बार में कटेगा। तीन से ये जो lcm है ना पैंतालीस, ये कितनी बार में कटेगा, पंद्रह बार में कटेगा। उस पंद्रह का ऊपर वाले नंबर एक में गुणा, तो पंद्रह एक कम पंद्रह ही आ जाएगा। माइनस है तो माइनस। अब वापस वही नियम स्मार्ट वाला, पाँच के पहाड़े में ये lcm कितनी बार में कटेगा, मतलब पाँच के पहाड़े में ये पैंतालीस कितनी बार में आता है, तो पाँच के पहाड़े में नौ बार में कटेगा सर, पाँच नम पैंतालीस, नौ बार में आता है। तो पाँच के पहाड़े में पैंतालीस आता है नौ बार में, उसी नौ का ऊपर दो में गुणा, नौ का दो में गुणा करेंगे, नौ दूनी अट्ठारह, माइनस लगा है तो माइनस लगा देंगे। फिर से स्मार्ट वाला तरीका, नीचे जो नंबर लिखा है नौ, नौ के पहाड़े में ये जो lcm पैंतालीस है कितनी बार में आएगा, तो सर नौ के पहाड़े से अगर पैंतालीस को काटेंगे तो पाँच बार में, नौ पंजे पैंतालीस, नौ के पहाड़े में पाँच बार में कटेगा पैंतालीस, उसी पाँच से ऊपर वाले नंबर एक में गुणा, पाँच एकम पाँच। लीजिए सारा स्मार्ट तरीका करने के बाद ये हमारा आया है। अब इसको सॉल्व कर देना है। देखिए पंद्रह आगे लिखा है तो हम पंद्रह ही लिख देते हैं, माइनस माइनस होता है प्लस, यानी इन दोनों को जोड़ लो, क्योंकि माइनस माइनस नियम कहता है माइनस माइनस प्लस, तो अट्ठारह और पाँच को जोड़ा तो ये आ गए दोस्तों तेईस। अब यहाँ पे चिन्ह प्लस का लगेगा या माइनस का, तो वो कौन बताएगा, वो बताएगा इन दोनों में बड़ा नंबर कौन सा है, अट्ठारह बड़ा है या पाँच। सर अट्ठारह तो बड़ा है पाँच से, तो अट्ठारह बड़ा है ना, इसके आगे माइनस साइन लगा है तो आप यहाँ पर माइनस साइन यानी घटाव का चिन्ह लगा देंगे। बटे में तो पैंतालीस चल ही रहा था मेरे मुन्ना। अब कुछ नहीं करना है, इन दोनों को सॉल्व कर लेना है, सिंपल सा है। यहाँ पर आगे कोई चिन्ह नहीं दिख रहा तो हम मानेंगे कि यहाँ प्लस होता है, जहाँ कुछ नहीं वहाँ प्लस, प्लस माइनस होता है माइनस, यानी तेईस में से पंद्रह घटा लो। बताओ तेईस में से पंद्रह गए तो कितने बचेंगे, आठ बचेंगे यहाँ पर, तो हम यहाँ लिख देते हैं आठ बचेंगे ऊपर और नीचे तो पैंतालीस चल ही रहा है। अब आठ और पैंतालीस आपस में कटने वाले नहीं हैं, तो यही जो भिन्न है ये आपका आंसर हो जाएगी। आठ के पहाड़े में पैंतालीस नहीं आता ना, तो इसे हम काट नहीं सकते, तो यही फाइनल आंसर आ जाएगा। यहाँ हमने भिन्नों का lcm निकाला, उसके बाद lcm के बाद स्मार्ट वाला तरीका करा, स्मार्ट वाले के बाद प्लस माइनस कर लिया और हमारा आंसर आ गया। ये होता है भिन्नों का घटाव। और अगर आपको भिन्न का जोड़ सीखना है तो यहाँ पर वीडियो शो हो रहा होगा या फिर डिस्क्रिप्शन में चेक कर लीजिएगा, वहाँ पर आपको भिन्न का जोड़ भी सीखने को मिलेगा। और ऐसे ही बेसिक वीडियो देखने के लिए चैनल को Subscribe कर लो, ऐसे वीडियोस आपके लिए आते रहेंगे। अगर आप छोटी मोटी क्लास में हो और बेसिक नहीं आता, इस चैनल के साथ जुड़ जाओ, यहाँ बहुत सारा बेसिक वीडियोस आने वाला है। Thank you so much video को पूरा देखने के लिए।